रिलेशन के तुरंत बाद महिलाओं का शरीर और पुरुषों का शरीर काफ़ी ज़्यादा गर्म होता है। जब ये गर्म तासीर मेंटेन होती है और उसके तुरंत बाद अगर आप पानी का एक्सपोजर देते हैं, चाहे अगर आप प्राइवेट पार्ट की क्लीनिंग कर रहे हो या स्नान कर रहे हो, वो सरासर गलत है। कुछ केसेस में महिलाएं और पुरुष पानी पीने को भी अवॉइड करने के लिए बोला जाता है, यानी कि पानी पीना भी आपके लिए वर्जित होता है। लेकिन अगर आप प्रेगनेंसी के लिए ट्राई कर रहे हैं तो रिलेशन के कुछ देर के बाद तक, यानी कि 15 से 20 मिनट आपको leg up the wall position ज़रूर ट्राई करना चाहिए। उसके बाद ही आप जाकर के वॉशरूम में अपनी हाइजीन को मेंटेन कर सकते हैं, अपनी खुद की क्लीनिंग कर सकते हैं। लेकिन कुछ महिलाओं का सवाल ये होता है कि क्या हमें रिलेशन प्लान के बाद सर धोना चाहिए या नेक्स्ट मॉर्निंग क्या आपको सर धो के ही, शुद्ध होके ही पूजा पाठ करना चाहिए, या फिर जो हमारे मुस्लिम भाई बहन हैं वो क्या कर सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें मैं आज इस वीडियो में डिस्कशन करने वाली हूँ। वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, प्लीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे चैनल twins my world पे बहुत बहुत स्वागत है। तो बेसिकली होता क्या है कि जब अगर आप तुरंत से उठ के वॉशरूम जाती हैं, पानी का एक्सपोजर देती हैं, तो हमारी बॉडी जब इतनी गर्म होती है और अगर आप अपने बॉडी की तासीर को एकदम सडन चेंज करते हैं तो एक दिन दो दिन में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन लॉन्ग टर्म पे ये आपको नुकसानदायक हो सकता है। दूसरी चीज़ क्या होती है कि जो नॉर्मल केसेस आप देख रहे हैं कार्डियक अरेस्ट की, कार्डियक आपको जब अटैक होता है, हार्ट अटैक, स्ट्रोक, इस तरह की चीज़ें होती हैं, वो जनरली नहाने के दौरान होती है। तो जब भी अगर आप स्नान कर रहे हो, कोशिश करें कि आप पैरों से ही लेके अपने पानी को, मतलब यानी कि पानी का स्प्लैश आपको पैरों से करना है, उसके बाद जाके आपको ब्रेन तक पहुंचना है। क्योंकि इस टाइम पे जब बॉडी बहुत ज़्यादा गर्म होती है तो उसको कूल डाउन होने में भी समय लगता है, तो इसलिए आपको आधे घंटे, नॉर्मली आधे घंटे के बाद ही वॉशरूम इस्तेमाल करना चाहिए या फिर अपनी क्लीनिंग ज़रूर करनी चाहिए, लेकिन hair wash या नहाने की भूल आपको नहीं करनी चाहिए। तीसरी चीज़ क्या है कि अगर आपको नहाना इतना ही ज़्यादा पसंद है, सोने के पहले अगर आप नहाना चाहती हैं तो आप बेसिकली आप स्नान पहले कर लें, उसके बाद भोजन करें, कुछ देर का टाइम स्पैन जैसे कि 1-2 घंटे हो गए, उसके बाद आप रिलेशन प्लान कर सकते हैं, लेकिन उसके तुरंत बाद आपको स्नान नहीं करना चाहिए। हाइजीन के बारे में मैंने आपको बता दिया कि आधे घंटे के बाद आप अपनी हाइजीन को मेंटेन कर सकते हैं। फोर्थ इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है कि अगले सुबह जो महिलाएं जगती हैं उनको ऐसा लगता है कि हम तो अशुद्ध हो गए, तो हमें पूजा पाठ वगैरह करना है, तो हम पूरी अच्छी तरह से क्लीनिंग करेंगे। लेकिन इसमें अशुद्ध जैसी कोई भी चीज़ें नहीं होती हैं। अगर आप इसको अशुद्ध मानते हैं तो ये आपकी बहुत बड़ी भूल है। रिलेशन प्लान करना कहीं पर भी अशुद्ध नहीं होता है। ये पति पत्नी के बीच की बात होती है, एक इंटीमेट मोमेंट होता है जहाँ पर एक दूसरे की, मतलब कह सकते हैं कि काफ़ी अच्छी एक बॉन्डिंग होती है। उस टाइम पे आप थोड़ा सा इसको अशुद्ध ना मान के और पूजा पाठ से अगर आप इसको रिलेट कर रहे हैं तो आप अगर नॉर्मल अपनी क्लीनिंग करना चाहते हैं तो आप नॉर्मल क्लीनिंग कर सकते हैं, स्नान करने के बाद ही पूजा पाठ करना चाहिए। लेकिन अगर आप अशुद्ध हो गए हैं उसके बाद आपको hair wash करना चाहिए, तो अशुद्ध जैसी चीज़ें कहीं पर भी इन्वॉल्व नहीं है। अगर आप hair wash आपकी रूटीन में है कि आपको हफ्ते में 3 दिन आपको बाल धोना चाहिए या फिर आप बाल की क्लीनिंग करते हैं तो वो बातें अलग है, लेकिन अशुद्धता से इसको आप बिल्कुल ना जोड़ें क्योंकि अशुद्धता इसमें कुछ भी नहीं है।
और हमारे हिंदू शास्त्र में ऐसी कोई भी विवरण नहीं दी गई है कि रति क्रिया आपके लिए अशुद्ध है। इसलिए आप पूजा पाठ अगर आप करना चाहते हैं तो उस टाइम पे सिंपल अगर आप स्नान करते हैं, कंधे से स्नान करते हैं तो भी आपकी शुद्धता हो जाती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें मैं ऐड ऑन करना चाहती हूँ कि अगर आप कभी भी भक्ति कर रहे हैं, किसी भगवान की स्तुति कर रहे हैं, तो उस टाइम पे आपकी हृदय पवित्र होना ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि शरीर को पूरी तरह से क्लीन आप नहीं कर सकते हैं। बहुत सारे लोग बहुत सारे नियम बता देंगे कि हाँ ऐसा आपने वॉशरूम यूज़ कर लिया, उसके बाद आप ये चीज़ टच नहीं कर सकते हैं, वो चीज़ें टच नहीं कर सकते हैं, लेकिन चाहे कितनी भी आप क्लीनिंग कर लो, शरीर की पूरी तरह से क्लीनिंग आप नहीं कर सकते हैं। मन की क्लीनिंग करना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Last but not the least, हमारे जो मुस्लिम भाई बहन हैं उनकी ट्रेडिशन थोड़ी सी अलग होती है। जब वो रिलेशन प्लान करते हैं तो उनको जब अगले सुबह जब वो नमाज अदा करते हैं तो नमाज अदा करने के पहले एक नियम होता है जिसे हर मुस्लिम भाई बहन अपनाते हैं। वो चीज़ें होती हैं कि 5 बार नमाज अदा करने के पहले पूरी अच्छी तरह से बॉडी की क्लीनिंग होनी चाहिए। उसमें इंक्लूड होता है hair wash. तो hair wash अगर आपके धर्म में अलाउड है या मैंडेटरी है, एक नियम है, तो आप उसको फॉलो करें। लेकिन अगर आपको नियम नहीं है तो उसको अशुद्ध मान करके ये चीज़ें आप इसको बहुत ज़्यादा एम्फेसिस ना करें, क्योंकि पता चलेगा कि अगर आप एक हफ्ते में अगर सातों दिन अगर आपने रिलेशन प्लान किया है तो क्या सातों दिन आप hair wash करोगे? ये आपकी बॉडी के लिए भी सही नहीं है और इनफैक्ट कहीं पर भी ये चीज़ें सही नहीं है। लेकिन बेसिकली hair wash का मेन कनेक्शन होता है आपकी इम्प्लांटेशन को लेके। अगर आप इम्प्लांटेशन के दौरान hair wash अवॉइड करती हैं तो प्रेग्नेंट होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हाई होते हैं। अब जैसे बहुत सारे लोग ये भी बोलते हैं कि इस टाइम पे आपको रिलेशन भी प्लान नहीं करना चाहिए, तो इसके दो रीज़न हो सकते हैं। पहला रीज़न तो ये कि अगर आप मुस्लिम भाई बहन हैं, आपके धर्म में ये चीज़ें हैं कि आपको रिलेशन के बाद hair wash करना पड़ता है, ज़रूरी है, तो इम्प्लांटेशन के दौरान में आप रिलेशन ही प्लान नहीं करेंगे। जब अगर आप रिलेशन ही नहीं प्लान करेंगे तो आपको hair wash करने की नौबत नहीं आएगी, तो आप ये इम्प्लांटेशन के दिनों में hair wash करने से बच सकते हैं। लेकिन इसके दूसरे साइंटिफिक रीज़न क्या होते हैं कि जब महिलाएं इम्प्लांटेशन के दौरान में अगर रिलेशन प्लान करती हैं तो मेल के सेल के साथ कुछ ऐसे तत्व होते हैं जिसका नाम होता है प्रोस्टाग्लैंडिन, वो आपके यूट्रस में कॉन्ट्रैक्शन क्रिएट करता है, जिसकी वजह से भी कई बार गर्भ आपका गिर सकता है। तो बेसिकली आपको इम्प्लांटेशन के दौरान ना रिलेशन प्लान करना चाहिए, ना ही आपको hair wash करना चाहिए। Hair wash trick for pregnancy के लिए मैंने एक अलग से एक सेपरेट वीडियो बनाया है जिसकी लिंक मैं एंड स्क्रीन पर ड्रॉप करूंगी, उसको ज़रूर देख लीजिएगा ताकि आपको सारी बातें समझ पाए कि किस तरह से उसको फॉलो करना है। बहुत सारे लोग इतनी बड़ी गलती करते हैं, ओवल्यूशन में बंद कर देंगे, कई बार रिलेशन के तुरंत बाद वो hair wash रात में करने चले जाते हैं। इस तरह की कोई गलती आपको नहीं करनी है। hair wash trick का कब इस्तेमाल करना है ताकि आपकी प्रेगनेंसी रुक जाए, उसके लिए इस एंड स्क्रीन पर दी हुई जो वीडियो की लिंक है उसको ज़रूर देख लीजिएगा।
ताकि कहीं पर भी कोई कन्फ्यूज़न ना हो, हेयर में भी खुजली ना हो कि आप बहुत दिन तक अगर hair wash ना करें तो आप सोच सकते हैं कि आपके बाल में क्या चीज़ें हो सकती हैं। तो आप उस वीडियो को अच्छी तरह से ज़रूर देख लीजिएगा। होपफुली इस वीडियो की दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर शेयर और सब्सक्राइब करें और मेरे दूसरे चैनल गर्भ ज्ञान को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें, जहां पर अगर आप प्रेग्नेंट हो जाते हैं तो आपके मन में क्या क्या सवाल होते हैं उन सारे बारे में उन चैनल पे मैंने बताया हुआ है। थर्ड चैनल जहां पर आपका अगर बच्चे की डिलीवरी हो गई है तो बच्चे से रिलेटेड मैंने जानकारियां दी हैं, जिसका नाम है twins my world baby care. उन सारे चैनल को भी विजिट करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching twins my world.